नमस्कार, स्वागत है आपका Ratika Rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं ढाबा स्टाइल में साबुत प्याज की सब्जी। इसके लिए हमने छोटे साइज़ के 500 ग्राम साबुत प्याज लिए हैं। छोटे प्याज पकते भी जल्दी हैं और टेस्ट में भी अच्छे होते हैं। अब हम प्याज में इस तरीके से दो कट लगाएंगे। प्याज को ज़्यादा गहराई में नहीं काटना है। सभी प्याज में हम इसी तरह से कट लगाकर तैयार कर लेंगे। अब एक पैन गरम करेंगे, उसमें हम साबुत मसालों को भूनेंगे। एक चम्मच Sonf लेंगे, आधा चम्मच साबुत Kali Mirch डालेंगे, एक छोटा पीस Dal Cheeni का लेंगे, एक Badi Elaichi, दो Choti Elaichi डालेंगे, तीन Laung लेंगे और पांच Sabut Lal Mirch डालेंगे। Javitri का एक छोटा सा पीस डालेंगे, एक चम्मच Sabut Dhaniya डालेंगे, आधा चम्मच Jeera डालेंगे और थोड़ी सी Ajwain डालेंगे। तो सभी मसालों को हम लो फ्लेम पर हम भूनेंगे। अब इसमें हम एक चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे और गैस के फ्लेम को हम बंद कर देंगे। मसाला भुन गया है और इसको हम ठंडा होने के लिए एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब पैन में हम चार चम्मच ऑयल गरम करने के लिए डालेंगे। ऑयल गरम हो गया है, इसमें हम तीन चम्मच हरी मिर्च, जिसको हमने बड़ा काट लिया है, दो प्याज को भी हमने बड़े साइज में काटा है, आठ से दस कलियां लहसुन की लेंगे और इसको हम भूनेंगे। प्याज ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम दो टमाटर, जिसको हमने बड़े साइज में काटा था, डालकर भूनेंगे।
अब प्याज ब्राउन हो गया है और इसको हम एक प्लेट में ठंडा होने के लिए निकाल लेंगे। अब पैन में हम थोड़ा तेल और डालेंगे और गरम करेंगे। तेल गरम हो गया है। अब इसमें हम प्याज को फ्राई करेंगे। गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। प्याज फ्रा, फ्राई हो चुकी है। अब इसको हम एक बॉल में निकाल लेंगे। अब जो मसाला हमने भून कर रखा था ठंडा हो गया है, इसका हम दरदरा पाउडर तैयार करेंगे। मसाला पिस चुका है। अब इसी जार में हम टमाटर और प्याज को हम का पेस्ट तैयार करेंगे। अब पेस्ट भी हमारा तैयार हो चुका है। अब हम गैस पर पैन रखेंगे और इसमें हम तीन चम्मच देसी घी डालेंगे। घी की जगह आप तेल भी काम में ले सकते हैं, लेकिन प्याज की सब्जी में घी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब घी गर्म हो गया है, इसमें हम डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर हम इसको फ्राई करेंगे।
इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच Haldi powder, आधा चम्मच Dhaniya Powder, अब इन मसालों को हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। अब मसाला तेल छोड़ने लगा है तो इसमें हम पिसा हुआ जो मसाला हमने भूनकर तैयार किया था उसको हम इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसको हम फ्राई करेंगे। अब मसाला भुन चुका है, इसमें हम दो चम्मच बेसन डालकर भूनेंगे। बेसन को लो फ्लेम पर भूनेंगे। अब इसमें हम टमाटर और प्याज की जो ग्रेवी तैयार की थी उसको हम इसमें मिक्स कर देंगे मसालों में। अब ग्रेवी को हम करीब पाँच मिनट तक भूनेंगे। जार को धोकर हमने पानी डालकर हमने धो लिया था जार को, उसमें मसाले में मिक्स कर देंगे। अब ग्रेवी में हम चार चम्मच Dahi डालेंगे। गैस को हम लो फ्लेम पर रखेंगे और लगातार Dahi को चलाते रहेंगे, नहीं तो Dahi फट जाएगा और सब्जी का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। अब हम एक चम्मच Amchoor Powder डालेंगे।
अब इसमें हम डालेंगे नमक स्वादानुसार। अब ग्रेवी में हम थोड़ा सा पानी डालकर भूनेंगे। अब ग्रेवी तेल छोड़ने लगी है, इसका मतलब है कि हमारी ग्रेवी पक चुकी है। अब इसमें हम प्याज को डाल देंगे और ग्रेवी में मिक्स करेंगे। अब सब्जी को हम चार मिनट तक ढककर पकाएंगे। अब चार मिनट हो गए, हम सब्जी को चेक करते हैं। देखिए सब्जी का कलर भी बहुत अच्छा आया है और सब्जी भी पककर तैयार है। अब इसमें हम हरा धनिया डालेंगे और मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और सब्जी को हम सर्व करने के लिए एक प्लेट में निकाल लेंगे। हरे धनिए से हम सब्जी को गार्निश करेंगे। तैयार है हमारी Dhaba Style Sabut Pyaj Ki Sabji। हमारी रेसिपी यदि आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेंगे। Thank you.